नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। awesome collectives में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर उपस्थित हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कहीं आप भी तो थाली में तीन रोटियां नहीं परोसती, एक साथ क्यों नहीं परोसी जाती है तीन रोटियां? आइए जानते हैं इसके पीछे का असली कारण। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक बेहद इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें, ताकि इसी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको समय से मिलती रहें। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। किसी को असल कारण पता हो या ना पता हो, लेकिन कई भारतीय परिवारों में हमेशा से ये माना जाता है कि थाली में कभी भी तीन रोटियां नहीं परोसनी चाहिए। माँ अगर बच्चों को कभी तीन रोटियां लाते देख भी लेती है तो तुरंत हाथ झटक देती है। ना सिर्फ रोटी बल्कि पराठे, पूड़ी या चीला आदि भी एक साथ तीन नहीं परोसे जाते हैं। भोजन में तीन रोटियां एक साथ ना परोसने के पीछे कुछ मान्यताएं जुड़ी हुई हैं, जिनके आधार पर तीन तिगाड़ा जैसी बातें भी कही जाती हैं। ऐसे में दोस्तों, आइए जानते हैं तीन रोटियां ना परोसने का कारण। संख्या jyotish में धार्मिक कार्यों में तीन संख्या अच्छी नहीं मानी जाती है। वहीं मान्यता अनुसार तीन को पूजा पाठ में या आम जीवन में भी दूर रखना चाहिए, जिससे उसका बुरा प्रभाव कम से कम पड़े। यह भी माना जाता है कि मृतक के नाम से लगाई जाने वाली भोजन की थाली में तीन रोटियां रखी जाती हैं, जिसके कारण जीवित की थाली में तीन रोटियां रखना अशुभ मानते हैं। इसलिए परिवारों में लोग एक ही प्लेट में चाहे कितनी भी रोटी या पूड़ी परोसे, लेकिन कभी भी तीन नहीं परोसते हैं। यह भी माना जाता है कि खाने में तीन रोटियां एक साथ इसलिए नहीं खानी चाहिए क्योंकि शरीर के वजन को बराबर और कंट्रोल में रखने के लिए दो रोटी खाना पर्याप्त है। एक कटोरी दाल, 50 ग्राम चावल, दो रोटी और एक कटोरी सब्जी को सबसे अच्छा माना जाता है। रोटी के अलावा भारतीय परिवारों में और भी कई खाने से जुड़ी बातें कही जाती हैं। यह सभी धार्मिक मान्यताएं हैं जो सालों से अलग-अलग कारणों से मानी जाती हैं। देखा जाए तो तीन रोटी न खाए जाने जैसी मान्यताएं आंख बंद करके सदियों से मानी जा रही है, जबकि इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। लोगों को अपने परिवार में कम से कम इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि वे विश्वास और अंधविश्वास की पहचान करें और ऐसे ही बातों का पालन करें जो कोई ठोस कारण रखती है। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की जानकारी? अगर आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।